Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सोहेल। आज मैं चार Intraday Stocks लेके आया हूं जो कल के लाइव मार्केट में आपको पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिलेंगी, चाहे वो फर्स्ट हाफ हो चाहे वो सेकंड हाफ हो। और पिछले दो दिन से ना मैं इंट्राडे के वीडियोस अपलोड कर रहा हूं ना अपने telegram channel पे इंट्राडे दे रहा हूं, क्योंकि मार्केट आप देख सकते हो टोटली ऑन करेक्शन है, तो कभी भी चेंज हो सकता है। इसीलिए अपने बायर का हार्ड अर्न मनी मुझे बेकार करना नहीं है, इसीलिए मैं आपको पोजीशंस मिलती है तो ही ट्रेड देता हूँ, वरना नहीं देता हूँ। और हम लोग कभी भी सेफ साइड पे ही ट्रेड करते हैं और हर वक्त हमें प्रॉफिट बुकिंग हुआ है दोस्तों। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। आज हमारा पहला स्टॉक है दोस्तों India Bulls Housing Finance Limited, और यह India Bulls Housing Finance Limited का 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट है। और आज के इंट्राडे कैंडल चार्ट के अंदर जो हमारा India Bulls Housing Finance Limited previous support पकड़ के बैठा है वो हमारा 236 लेवल है और 236 लेवल हमारा स्टॉप लॉस है दोस्तों। स्टॉक के अंदर बॉटम फिशिंग होने वाली है कल के लाइव मार्केट में 100% बॉटम फिशिंग होगी। जैसे ही बॉटम फिशिंग होगी स्टॉक के अंदर ट्रेंड चेंज हो जाएगा बायर का। जैसे ही बायर का ट्रेंड चेंज हो जाएगा नीचे जाते हुए इंडिया बुल्स क्लब होगा। जैसे ही क्लब होगा टोटली बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी। तो मेरा सजेशन आपसे ये रहा, स्टॉक के अंदर 240 लेवल देखने को मिला बाई करिए, 239 लेवल देखने को मिला बाई करिए। Target of 243 and target of 245 दोस्तों। ये दो भी बाइंग अपॉर्चुनिटी है India Bulls Housing Finance Limited के अंदर। और स्टॉक के अंदर ये बाइंग अपॉर्चुनिटी है, स्टॉक के अंदर ये टारगेट है, स्टॉक के अंदर ये स्टॉप लॉस पकड़ के चलिए इंडिया बुल्स में, क्योंकि रिवर्स आते आते एक छोटा सा ब्रेक डाउन हिंट दिया है, जिधर अगर ये ट्रेंड पकड़ के रिवर्सल जाएगा हमारा ब्रेकआउट लेवल का, तो ये ट्रेंड इसमें ही चेंज करेगा, जिसके अंदर आपको 245, 243 दो भी लेवल देखने को मिलेंगे टारगेट। हमारा दूसरा इंट्राडे स्टॉक है आरबीएल बैंक, और आरबीएल बैंक का ये 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट है। आरबीएल बैंक के अंदर रिसेंटली वीकली सपोर्ट ब्रेक कर चुका, इसीलिए टोटली ट्रेंड रिवर्सल हो गया। और ये ट्रेंड रिवर्सल करते हुए कंप्लीट नीट बॉटम फिशिंग हो रहा है, इधर 20 आरएसआई का होता है और जिधर इधर रैली देना था स्टॉक नहीं दिया, टोटल रिवर्सल ट्रेंड जाते हुए माइनस वन। अगर ये कंटिन्यू करेगा तो माइनस टू के लेवल तक कंटिन्यू करेगा कल के लाइव मार्केट में। और अगर माइनस टू के लेवल तक कंटिन्यू करने लगेगा तो स्टॉक के अंदर आपको 183 और 182 ये दो लेवल पे स्टॉक के अंदर आपको अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी। पर टारगेट पहले आपको 185 का देखने को मिलेगा, सेकंड 186। अगर चाहे 183 पे खरीदो, 182 पे खरीदो, आप 185 का आपको टारगेट लगा के चलना है और 179 का स्टॉप लॉस है, क्योंकि हमारा मंथली स्टॉप लॉस 179 निकल के आया है दोस्तों।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
गुजरात गैस का ये 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट है और गुजरात गैस हमारा तीसरा इंट्राडे स्टॉक है जो कल के लाइव मार्केट में आपको पॉजिटिव ट्रेंड भी देगा, सेलिंग ट्रेंड भी देगा। पर पहले इसके अंदर सेलिंग होगा, उसके बाद ही बाइंग होगा, क्योंकि ट्रेंड चेंज कर चुका है। अब ये ट्रेंड में स्टॉक तो वॉलेटाइल है, स्टॉक वॉलेटाइल है तो हमें काफ़ी वॉलेटिलिटी के साथ स्टॉक मूवमेंट देता हुआ दिखेगा। आप देख सकते हैं नीचे जाता है तो कंप्लीट ट्रेंड दे देता है। अब इस ट्रेंड में स्टॉक के अंदर जो गैप अप ओपन हुआ, इस गैप अप का जो वैल्यू है ये 615 से लेके 610 तक है। अगर स्टॉक कल रिवर्सल ट्रेंड जाने लगा तो यहाँ तक जाने लगेगा, तो 615 तो हमारा स्टॉप लॉस होगा दोस्तों। फ्रेश बाइंग इसमें हमारी कल इंट्राडे के लिए 620 होगी और 618 होगा। टारगेट इसमें 625 होगा, 625 और 627 ये दो टारगेट होंगे, क्योंकि स्टॉक के अंदर जो रिवर्सल ट्रेंड आया, अगर मिनिमम हमारे आप 50% भी क्लोज करने की कोशिश करें 630 तक जाएगा, जिसके अंदर six six twenty seven, six twenty five दो लेवल देखने को मिलेंगी। तो 620, 618 हमारा बाइंग होगा, 615 स्टॉप लॉस होगा, 625, 627 हमारे टारगेट होंगे दोस्तों। हमारा फोर्थ इंट्राडे स्टॉक और आखिरी स्टॉक है अंबुजा सीमेंट, और यह अंबुजा सीमेंट का 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट है national stock exchange. Ambuja cement इसका जो वीकली का सपोर्ट है, जो मंडे के दिन या सॉरी हमारे फ्राइडे लाइव मार्केट के दिन दिया और मंडे भी इसे ही कंटिन्यू करा है, तो इसके अंदर हमारा जो सपोर्ट था 397.50 था, जो ब्रेक करके नीचे आया। नीचे आते हुए बॉटम फिशिंग, बॉटम फिशिंग के साथ साथ लूज कैंडल फॉर्मेशन अगर वन डे के हिसाब से भी देखेंगे कल के लाइव मार्केट में सेलिंग के बाद टोटली बाइंग अपॉर्चुनिटी है। तो मैं सजेस्ट करूंगा 395 लेवल देखने को मिला बाई करिए, 393 लेवल देखने को मिला, दो लेवल है दोस्तों, तीन रुपए के अंदर किधर भी बाई कर सकते हैं। टारगेट ऑफ 398 लेवल, 398 लेवल, क्योंकि इधर ही एक ब्रेकडाउन लेवल हुआ है 399, पर मैं 398 लेवल दे रहा हूँ। अगर ये ट्रेंड रिवर्सल करके बढ़ने लगा तो आपको 398 देगा, 395, 393 आप बाइंग अपॉर्चुनिटी लेके चलिए। 389 आपको स्टॉप लॉस होगा। स्टॉप लॉस तो हिट नहीं होगा क्योंकि ऑलरेडी बॉटम फिशिंग है, स्टॉक के अंदर रैली ही होगी दोस्तों।